अब हम इस वीडियो में आपके लिए ट्रायंगल पर आधारित कुछ क्वेश्चंस लेके आए हैं जो एसएससी सीजीएल में और भी अधिक एग्जाम में पूछे गए हैं, जैसे Bank, Railway, UP police सभी में। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं। एक त्रिभुज की भुजाएं 15 सेंटीमीटर, 16 सेंटीमीटर और 17 सेंटीमीटर है। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि जो क्वेश्चन क्या कह रहा है। हमारे सामने एक त्रिभुज है, हमें नहीं पता कौन सा त्रिभुज है, समबाहु है, विषमबाहु है, समद्विबाहु है, तो कोई भी त्रिभुज नहीं है, मतलब कौन सा त्रिभुज है ये नहीं पता हमें, तो यहाँ पे कहीं लिखा भी नहीं है। तो इस तरीके के क्वेश्चन को हम किस प्रकार करेंगे, आपके सामने मैंने एक फॉर्मूला लिखा था, हीरोज फॉर्मूला। हीरोज फॉर्मूले में त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है अंडर रूट में S into S minus A into S minus B into S minus C। सबसे पहले A मान लीजिए 15 सेंटीमीटर, B मान लीजिए 16 सेंटीमीटर और C मान लीजिए 17 सेंटीमीटर, C मान लीजिए 17 सेंटीमीटर, C हमारा 17 सेंटीमीटर है, ठीक है। S हमारा क्या चीज होती है, अर्ध परिमाप। S होती है हमारी अर्ध परिमाप। तो S बराबर है इन तीनों का योग, तो A plus B plus C by 2। ये वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारी, 15 प्लस 16 प्लस 17 बट्टे 2। इसको पूरे को सॉल्व करके इन सबको जोड़ के हमारा आया 48, 48 बट्टे 2। इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो ये आ गया 24। S का मान आ गया 24। तो इसमें हम लोग लगाएंगे del is equal to under root में 24 into S minus A, तो 24 माइनस ए, 24 माइनस ए, ए का मतलब 24 माइनस ए का मतलब 15, 15, 24 माइनस 16 और 24 माइनस 17, ये सारा का सारा सॉल्व करके हमारा आ जाएगा अंडर रूट में कितना आएगा 24 गुणा 24 गुणा 9 गुणा 8 गुणा 7, ठीक है, इतना आ जाएगा हमारा। इसको हम लोग इसका वर्गमूल निकाल लेंगे। इसका वर्गमूल हमारा इसको सॉल्व करके आ जाएगा हमारा 24 under root 21, 24 under root 21 centimetre square. ये हमारा आंसर हो जाएगा फाइनली। त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना हो गया, ये इसको नोट कर लीजिए आप लोग। अब हम लोग दूसरे क्वेश्चन पे चलेंगे। एक त्रिभुज की कोई एक भुजा 12 सेंटीमीटर है और इस भुजा से त्रिभुज की ऊंचाई 8 सेंटीमीटर है। तो सबसे पहले हम लोग त्रिभुज बनाएंगे। कोई एक त्रिभुज बनाया, इसकी ये एक भुजा 12 सेंटीमीटर है, इससे इसकी ऊंचाई 8 सेंटीमीटर है। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होता है, डेल बराबर 1/2 बेस इंटू हाइट। ये मैंने पिछली वीडियो में लिखा है हुए हैं सब, आप लोग उससे कंसल्ट कर सकते हैं। 1/2 आधार कितना हो गया, आधार कितना हो गया हमारा बताए कोई, 12, ऊंचाई कितनी है 8, तो यहां से ये कट गया तुम्हारा 12 चौक 48 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हमारा दूसरा क्वेश्चन हो गया, ठीक है, नोट करिए आप लोग। चलो ये देखो, अब हम लोग लेके आए हैं तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन कैसे होगा, किसी समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा 12 सेंटीमीटर है, त्रिभुज का क्षेत्रफल बहुत आसान है, कैसे करेंगे हम त्रिभुज का क्षेत्रफल। देखिए क्वेश्चन नंबर तीसरा हम लोग करते हैं। ये हमने समबाहु त्रिभुज बना लिया, इसकी ये 12 12 सभी भुजाएं हो जाएंगी। आपसे कह रहा है त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना बताया हमने, डेल एरिया बराबर होता है √3/4 a square, ठीक है। तो ए का मान लगा लीजिए आप √3/4 इंटू 12 इंटू 12, ये तुम्हारा कट गया 3 12 दिया 36, 36 अंडर रूट 3 सेंटीमीटर का स्क्वायर, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 कह रहा है किसी समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल। इसमें क्या है, क्षेत्रफल दिया हुआ है और त्रिभुज की भुजा पूछ रहा है। इससे पिछले में क्या था, भुजा दी थी और जो त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछ रहा था, ठीक है। इसमें हम लोग निकालेंगे क्षेत्रफल से भुजा। तो क्षेत्रफल हमारा कितना है, एरिया कितना है हमारा 25√3 और साइड ये ए, ये ए, ये हमारी ए। तो एरिया का जो फार्मूला हमने लिखाया था 25√3, ये तो हमको दिया हुआ है। और एरिया कितना हमने लिखाया था √3/4 a square equal to 25√3। अब देखिए इससे हम लोग थोड़ा सा इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये वैल्यू इससे कट गई, ये ए स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा 100। इसका मतलब हो गया a equal to 10 centimetre. A का मान आ गया हमारा 10 सेंटीमीटर। और हम लोग आगे क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 5। इसमें है एक समद्विबाहु त्रिभुज का आधार और दूसरी भुजा क्रमशः 10 सेंटीमीटर और 13 सेंटीमीटर है। एक समद्विबाहु त्रिभुज है, ये आपका मान लीजिए, इसमें ये भुजा A और A ये दोनों बराबर हैं, इसको मान लीजिए B है ये। तो कह रहा है कि त्रिभुज का आधार कितना है 10 सेंटीमीटर और दूसरी भुजा मतलब दूसरी भुजा तुम्हारी कौन सी हो गई ए वाली, ये कितनी है आपकी 13 सेंटीमीटर, ये भी 13 सेंटीमीटर, ठीक है। तो आपसे कह रहा है कि क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। क्षेत्रफल के लिए मैंने फॉर्मूला लिखवाया था b/4 under root 4a square minus b square. तो इसमें हम लोग वैल्यू पुट कर लेते हैं। b हमारा कितना है 10, 10 बट्टे 4 गुणा अंडर रूट में ये कितनी हो जाएगी तुम्हारी 4 इंटू ए कितनी है 13, 13 का मतलब हो गया 169 माइनस बी, बी का मतलब 100, बी का मतलब कितना हो गया 100। इसको थोड़ा सॉल्व कर लेंगे हम लोग, तो 10/4, इसको हम लोग थोड़ा सॉल्व कर लेंगे तो ये वैल्यू सॉल्व करके आ जाएगी हमारी 24। ये वैल्यू सॉल्व करके आ जाएगी हमारी 24। इसको थोड़ा सॉल्व कर लो, 6 बार चला गया ये 6 60 सेंटीमीटर का स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए परिमाप कितना है, परिमाप, तो परिमाप परिमाप के लिए हमने बताया आपको, परिमाप बराबर कितना होता है 2a plus b। ये वैल्यू कितनी है तुम्हारी, बोलिए, 2 × 13 प्लस 10 कितना हो गया, 13 दूनी 26 और ये 36 सेंटीमीटर। परिमाप हमेशा सेंटीमीटर में होती है, ना कि सेंटीमीटर स्क्वायर में। एक समकोण समद्विबाहु त्रिभुज का विकर्ण 50 सेंटीमीटर है। एक समकोण समद्विबाहु, देखिए समकोण और समद्विबाहु, समकोण भी है और समद्विबाहु है, इसका मतलब क्या हो गया कि कोई एक कोण 90 डिग्री का है, कोई एक कोण हमारा 90 डिग्री का है और दो भुजाएं आपस में बराबर हैं, तो इन दोनों भुजाओं को आपस में जो बराबर हैं उनको एक को आधार मान लेते हैं, तो आधार को हम लोग कह लेते हैं ए, इसको भी मान लेंगे ए क्योंकि ये दोनों इक्वल हैं। ये तुम्हारा डायगोनल हो जाएगा विकर्ण, इसको रिप्रेजेंट कर दिया हमने डी से कि विकर्ण बराबर क्या होता है, विकर्ण बराबर होता है a√2। ये वैल्यू कितनी दी हुई है, 50 √2, 50 √2। इससे ये वैल्यू बढ़ गई, a equal to कितना आएगा तुम्हारा, a बराबर कितना आया 50। तो इस त्रिभुज का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल के लिए हमने फॉर्मूला बताया है, क्षेत्रफल के लिए area is equal to 1/2 into A into A, मतलब आधार गुणा ऊंचाई, आधार और ऊंचाई दोनों हमने ए ए माना, तो ये कितना हो जाएगा 1/2 इंटू 50 गुणा 50 बराबर, इससे ये वैल्यू काट दो 25, 25 पंजे 1250 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, कुछ नहीं है चेंज, बेस इंटू हाइट होती है किसी भी त्रिभुज का फार्मूला। अगर उसके आधार की लंबाई दी हुई है और ऊंचाई दी हुई है तो जो फार्मूला क्या कहता है, 1/2 बेस इंटू हाइट, वही है 1/2 बेस इंटू हाइट। त्रिभुज तो कैसा भी हो सकता है, त्रिभुज की जो सबसे ऊंची ऊंचाई होती है, सबसे ऊंची, वो हमेशा त्रिभुज की हाइट होती है। अब हम क्वेश्चन नंबर 7 करेंगे। क्वेश्चन नंबर 7 कह रहा है एक समद्विबाहु समकोण त्रिभुज। तो एक समद्विबाहु समकोण त्रिभुज सबसे पहले हम बनाएंगे। ये मान लीजिए एक समद्विबाहु समकोण त्रिभुज है, ये हमारी ए है, ये भी ए हो जाएगी, ये हमारा क्या हो जाएगा विकर्ण। तो एक समद्विबाहु समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना है? 36 सेंटीमीटर स्क्वायर। कितना होगा तुम्हारा? हमने अभी फॉर्मूला लिखा था डेल बराबर होता है 1/2 a square, 1/2 a square. तो ए स्क्वायर के लिए ये जो लिखा हुआ है 36 लिख दो, ये वैल्यू कितनी हो जाएगी? ए स्क्वायर बराबर 36 गुणा 2, ए बराबर कितनी हो जाएगी बताएगा कोई? 6√2। तो ए हमने क्या माना है? आधा, तो ये कितना हो जाएगा? 6√2, ये सेंटीमीटर में होगा। ठीक है, अब हम लोग आगे क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन नंबर 8, किसी त्रिभुज के अंतःवृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए यदि जिसकी लंबाई 18, 12 और 30 सेंटीमीटर हो। तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग एक त्रिभुज बनाते हैं। मैं आपको सबसे पहले क्वेश्चन समझाता हूं, क्वेश्चन किस प्रकार से होगा ये। इसमें एक भुजा हमारी मान लीजिए 18 है, इसको मान लीजिए ए, ये बी, बी हमारी 24 है, सी, सी बराबर कितना है 30। तो आपसे पूछ रहा है कि अंतःवृत्त की त्रिज्या, तो अंतःवृत्त की त्रिज्या इस तरीके से निकालेंगे। अंतःवृत्त की त्रिज्या, अंतःवृत्त की त्रिज्या क्या होती है? इसको हम लोग स्मॉल are से रिप्रेजेंट करते हैं, छोटी आर, छोटी आर से। अब देखिए अंतःवृत्त की त्रिज्या, अंतःवृत्त की त्रिज्या are is equal to, इसको हम लोग इन रेडियस कहते हैं, in radius, in radius r is equal to होता है डेल अपॉन एस। डेल का मतलब होता है एरिया ऑफ ट्रायंगल और ये होता है पेरीमीटर, पेरीमीटर। तो सबसे पहले हमको डेल चाहिए, एरिया त्रिभुज का निकालना पड़ेगा और एस पेरीमीटर निकालनी पड़ेगी। तो त्रिभुज का एरिया क्या होता है? देखिए यहाँ पर तीनों भुजाएं आपस में कोई कनेक्शन नहीं है, तो हम लोग हीरोज फॉर्मूला का यूज करेंगे।
गुरु जी यही लगा।
हीरोज फॉर्मूला हमारा कहता है S into S minus A, S minus B, S minus C।
S into S minus A into S minus B into S minus C। तो सबसे पहले इसके लिए S की वैल्यू चाहिए। S हमारा क्या होता है, A plus B plus C upon 2। तो ये सारा का सारा जोड़ लीजिए, 18 प्लस 24 प्लस 30 अपॉन 2, ये सब सॉल्व करके आपका आ गया 36। ठीक है, अब ये S की वैल्यू 36 आ गई, 36। अच्छा, ये पेरीमीटर है, ये सेमी पेरीमीटर होती है, अर्ध परिमाप, सेमी पेरीमीटर, अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप। देखिए इसमें लगाइए, ये वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, 36 गुणा 36 में से ए गया, ए मतलब 18, तो 36 माइनस 18, 36 माइनस 24, 36 माइनस 30, इसको सॉल्व करके ये हमारी वैल्यू आ गई 216। देखिए त्रिभुज का एरिया 216 है, अर्ध परिमाप सेमी पेरीमीटर 36 है। तो इसको हम इस फॉर्मूले में पुट करेंगे। कैसे निकालेंगे आप, r is equal to 216 बट्टे 36, 36 का भाग दे देंगे 6, r बराबर 6 सेंटीमीटर, r बराबर 6 सेंटीमीटर। ठीक है, इस तरीके से हम लोग इसको सॉल्व कर लेंगे। अभी हम लोगों ने इस क्वेश्चन का बेसिक कंसेप्ट समझा। अब मैं आपको एग्जाम के लिए शॉर्ट ट्रिक बताता हूं किस तरीके से करेंगे। तो पहले हम इसकी समकोणता चेक करेंगे, कहीं ये यह त्रिभुज समकोण त्रिभुज तो नहीं है। तो समकोण त्रिभुज के लिए क्या चीज होती है, कोई भी त्रिभुज जिसका एक कोण 90 डिग्री का हो वो समकोण होता है। तो एक कोण समकोण होगा तो उसके सम्मुख वाली भुजा कौन सी होगी, कर्ण। और कर्ण के लिए हाइपोटेन्यूज का यूज कीजिए आप। हाइपोटेन्यूज कैसे करेंगे, आधार और लंब का स्क्वायर करके देखिए कि कर्ण के स्क्वायर के बराबर तो नहीं आ रहा कहीं, अगर आ रहा है तो वो समकोण त्रिभुज होगा। ठीक है, ये देखिए 18 का स्क्वायर कितना होता है, 324 प्लस 24, 24 का स्क्वायर 576, ये दोनों जोड़ के हमारा 900 के बराबर आ रहा है। ये वैल्यू किसके बराबर आ रही है, कर्ण के बराबर, कर्ण के स्क्वायर के बराबर। ठीक है, तो ये हमारा एक समकोण त्रिभुज है। और जब भी समकोण त्रिभुज हो तो आप इसको 2 सेकंड में सॉल्व कर सकते हैं। कैसे करेंगे इसके लिए मैं आपको बेसिक सा कंसेप्ट समझाता हूं। आप अंतःवृत्त की त्रिज्या निकालेंगे, जो दोनों भुजाएं लंब हैं आपस में, समकोण है आपस में, उनको जोड़ दीजिए। क्या चीज होगा, मैं यहां पर लिख दे रहा हूं परपेंडिकुलर प्लस बेस, और ये हाइपोटेन्यूज जो कर्ण है, कर्ण को माइनस कर दीजिए बाई 2। इस फॉर्मूले में आप वैल्यू रखेंगे, आपका तुरंत आंसर आएगा विद इन सेकंड। आपको ज्यादा पेपर में सोचना नहीं है, जितनी चीजें बताई जाती है उतना करिए, तुरंत आपका आंसर आएगा।
42 42 1 12 12 42 42
ये देखिए 18 प्लस 14 माइनस 30 बट्टे 2 कितना आ जाएगा, 12 बट्टे 2।
42 42 6
ये वैल्यू आ गई आपकी 6 सेंटीमीटर।
सर 24 है, 24।
हाँ ये 24 है, गुड, वेरी गुड।
42 देख
इसका मतलब आप ध्यान दे रहे हैं क्वेश्चन पे, वरना कुछ लोग तो सोते रहते हैं।
42 42
इससे आप विद इन सेकेंड में क्वेश्चन कर सकते हैं। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 9 पर चलेंगे। त्रिभुज का परिमाप 54 सेंटीमीटर है, इसकी भुजाएं 5, 6 और 7 के अनुपात में है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। त्रिभुज की भुजाओं का अनुपात दिया हुआ है, तो हमें सबसे पहले त्रिभुज की भुजाएं निकालनी पड़ेंगी। साइड्स कैसे निकालेंगे, ये मान लीजिए त्रिभुज है, ये 5, 6 और 7 रेशियो में है, इसका रेशियो है ये, तो इसमें हम x का मल्टीप्लाई करके इसकी भुजा मान लेंगे इतनी कि ये 5x की है, ये 6x की है, ये 7x की है। अब आपसे कह रहा है कि त्रिभुज का परिमाप कितना होता है, परिमाप कितना होता है, तीनों भुजाओं का योग। तो इसको मान लीजिए ये है हमारा A, ये B, ये C। तो परिमाप बराबर होता है तुम्हारा A plus B plus C बराबर 5x 6x plus 7x।
A plus B plus
ये सारा का सारा जोड़ के आपका कितना हो गया, हाँ सर बताइए कि कितना हुआ,
18
18
18x।
बराबर 54।
ठीक है साहब, 18x हो गया। अब परिमाप है, परिमाप कितनी हमको दी हुई है 54, तो 54 बराबर 18x, तो x बराबर 18 3 54, x का मान आ गया आपका 3, x का मान आ गया तुम्हारा 3।
मल्टीप्लाई
ये a तुम्हारी कितनी हो जाएगी 15, b कितनी हो जाएगी तुम्हारी
18 18।
21।
3 3 6 18, 18 और C का मान कितना हो जाएगा तुम्हारा 21। अब तुम्हें क्या निकालना है? त्रिभुज का क्षेत्रफल। त्रिभुज का क्षेत्रफल के लिए फॉर्मूला क्या है? त्रिभुज के क्षेत्रफल के लिए फॉर्मूला क्या है? Del is equal to under root में S minus B S minus C। इसमें हम लोग वैल्यू पुट कर देंगे। इसके लिए सबसे पहले S निकालो आप।
तीनों
परिमाप तो हमारी दी हुई है, लेकिन S हमारी क्या चीज होती है? अर्ध परिमाप। S बराबर होती है A plus B plus C by 2। ये कितना है तुम्हारी 54/2, क्योंकि तीनों भुजाओं की परिमाप दी हुई है तो ये कितना हो गया 27। अब इस वैल्यू को इसमें लगा दो तो del equal to under root में S, S मतलब 27 इंटू 27 माइनस ए, ए की वैल्यू कितनी आई है तुम्हारी?
15 15
ए की वैल्यू 15 और बी 27 माइनस 18 और सी
27 माइनस 18 27 माइनस 21
वो 27 माइनस 21।
21।
इसको हम लोग थोड़ा सॉल्व कर लेंगे तो ये तुम्हारा आ जाएगा अंडर रूट 27 गुणा 12 गुणा 9 गुणा 6।
6।
इसको सॉल्व करने के बाद हमारा आ जाएगा del equal to 54 under root 6 centimetre square. हम लोग बहुत आसानी से समझेंगे। देखिए कुछ क्वेश्चंस पेपर में ऐसे आते हैं जिनको हमको डिटेल्ड मेथड से बेसिक तरीके से सॉल्व करना पड़ता है। उसके लिए हमारे पास कोई शॉर्टकट नहीं होता, लेकिन वो कुछ क्वेश्चन होते हैं। इससे पहला वाला क्वेश्चन था, उसका बेसिक शॉर्टकट मैंने आपको बताया था, बहुत जल्दी विद इन सेकंड में आप क्वेश्चन कर सकते हैं। इसको थोड़ा सा आपको सॉल्व करना पड़ेगा तब इसका आंसर आएगा। ये दोनों क्वेश्चन SSC CGL में आए हुए हैं। अब हम लोग क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर 10। किसी समकोण त्रिभुज के आधार और अभिलंब, मतलब आधार और अभिलंब 12 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर हैं। इसके समकोण वाले शीर्ष से कर्ण की लंबवत दूरी ज्ञात कीजिए। सबसे पहले तो हम लोग क्वेश्चन को समझेंगे कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि कोई एक समकोण त्रिभुज है, इसका आधार 12 सेंटीमीटर है और अभिलंब ये 5 सेंटीमीटर है, 5 सेंटीमीटर है। तो इसके शीर्ष से, ये जो शीर्ष है इसका, इस शीर्ष से कर्ण पर डाले गए लंब की लंबाई ज्ञात कीजिए। इसकी लंबाई मान लीजिए P है, P, ठीक है, P मान लीजिए, X मान लीजिए, कुछ भी मान लीजिए। P हमने इसलिए मानी है क्योंकि परपेंडिकुलर है ये, शीर्ष से कर्ण पर डाला गया परपेंडिकुलर है, ठीक है, इसलिए हमने P मानी। अब मैं आपको बताता हूं कि यह क्वेश्चन कितना आसान है और आप कितनी आसानी से इसका आंसर विद इन सेकंड में कैलकुलेट कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले इस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होता है? 1/2 बेस इंटू हाइट, आधार गुणा ऊंचाई कितना होता है बताओ? आधार कितना है? 12 गुणा ऊंचाई कितनी है? 5 सेंटीमीटर। ये हमने त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लिया, ठीक है। अब इस त्रिभुज का क्षेत्रफल हम दूसरे तरीके से भी तो निकाल सकते हैं। अगर इसको आधार मान लें तो ये परपेंडिकुलर हो जाएगी, त्रिभुज की ऊंचाई हो जाएगी। अगर इसको हम आधार मानेंगे तो ये त्रिभुज की ऊंचाई हो जाएगी। ये हमारा कर्ण कितना है, इससे निकालिए पाइथागोरस से। पाइथागोरस लगाएंगे तो ये जो कर्ण की लंबाई कितनी निकल के आएगी आपकी? 12 का स्क्वायर प्लस 5 का स्क्वायर, 12 का स्क्वायर प्लस 5 का स्क्वायर कितना हो जाएगा ये 13। ये कर्ण की लंबाई है 13। लेकिन अगर हम इसको आधार मान लेंगे तो ये क्या हो जाएगा? ये इसका लंब हो जाएगा। लंब मतलब इस त्रिभुज की ऊंचाई, ठीक है। इसको थोड़ा सा घुमा के सोचना पड़ेगा कि ये त्रिभुज हमारा ऐसा हो जाएगा, ये 13 और त्रिभुज की ऊंचाई कितनी हो जाएगी, ये इसके मान लीजिए 3 हो गई है, ठीक है। अब देखिए ये जो क्षेत्रफल है, इस क्षेत्रफल को हम कैसे निकालेंगे? 1/2 आधार जो ये हमने माना है गुणा आधार गुणा ये ऊंचाई, ऊंचाई कितनी है P। इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लीजिए, ये हमारा आ गया 1/2 1/2 कट गया, P बराबर कितना आ गया तुम्हारा 12 पंजे 60 बट्टे 13, इसका भाग दे दीजिए, 13 चौका 52, 4 सही 8 बट्टे 13 सेंटीमीटर।
4 सही 8।
देखिए आपने कितनी आसानी से क्वेश्चन सॉल्व कर लिया। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 करेंगे। क्वेश्चन नंबर 11 हमारा कहता है किसी समबाहु त्रिभुज के किसी बिंदु से, तो पहले तो हम कोई समबाहु त्रिभुज बना लेते हैं। समबाहु त्रिभुज मतलब जिसकी तीनों भुजाएं आपस में बराबर हों। वो ये कह रहा है कि किसी समबाहु त्रिभुज के किसी अंतः बिंदु से तीनों भुजाओं की लंबवत दूरियां, तो कोई भी एक अंतः बिंदु मान लो, कहीं पे भी मान सकते हैं आप, ये कोई फिक्स नहीं है कि केंद्र हो या फिर अंतः केंद्र हो, पर केंद्र हो, लंब केंद्र हो, ऐसा कुछ नहीं है, कोई भी पॉइंट हो सकता है। मान लीजिए यहां मान लीजिए, चलिए यहां पर मान लेते हैं हम लोग। अब देखिए यहां से ये दूरी लंबवत दूरी और इसकी लंबवत दूरी और इस त्रिभुज की लंबवत दूरी, ये दूरियां आपको दी हुई हैं। ठीक है, क्या कह रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन कह रहा है किसी समबाहु त्रिभुज के किसी अंतः बिंदु से तीनों भुजाओं की लंबवत दूरियां, किसी अंतः बिंदु से तीनों भुजाओं की लंबवत दूरियां क्रम से कितनी कितनी है? इसको मान लीजिए √3, इसको मान लीजिए 2 2 √3, ये कितनी हो जाएगी 5 √3। ये दूरियां। अब आपसे पूछ रहा है कि त्रिभुज का परिमाप निकालिए। तो त्रिभुज का परिमाप क्या होता है? इन तीनों भुजाओं की लंबाई निकाल के जोड़ दीजिए। अब समबाहु त्रिभुज है तो तीनों भुजाएं बराबर हैं, तीनों भुजा बराबर हैं तो कोई एक भुजा की लंबाई निकाल दीजिए तो आपका आंसर आ सकता है, क्योंकि एक भुजा की लंबाई निकाल लेंगे उसका 3 गुना कर देंगे तो आप जो परिमाप निकाल लेंगे। अब सबसे पहले ये क्वेश्चन देखने में और समझने में बहुत कठिन है, लेकिन करने में बहुत आसान है। मैं जिस प्रकार बताऊंगा आप तुरंत कर लेंगे इसको, आप खुद से कहेंगे कि कितना आसान है ये क्वेश्चन। ऐसे ही क्वेश्चन मिलने चाहिए पेपर में। देखिए, इसकी लंबाई मान लीजिए आप कोई भी एक भुजा ए, साइड को ए मानना काफी आसान होता है। ए मान लीजिए तो ये भी हमारी ए हो जाएगी, ये भी हमारी ए हो जाएगी। अब एक चीज देखिए कि ये एक समबाहु त्रिभुज है। समबाहु त्रिभुज के लिए मैंने आपको क्षेत्रफल का फार्मूला बताया है। फार्मूला क्या कहता है? क्षेत्रफल बराबर होता है √3/4 a square। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है? √3/4 a square। बहुत आसान है। अब ये क्षेत्रफल किस तरीके से हम लोग कैलकुलेट करेंगे, एक चीज समझिए आप, ये जो अंतः बिंदु है यहां से अगर इस त्रिभुज को तीन हिस्सों में बांट लिया जाए तो ये जो क्षेत्रफल होगा पूरे त्रिभुज का क्षेत्रफल, ये आपका इन छोटे छोटे त्रिभुज के क्षेत्रफल के बराबर होगा। हम लोग मान लेते हैं इसको, इस पॉइंट को मान लेते हैं O, ये A, ये B, ये C। तो ये जो क्षेत्रफल है ये कितना है आपका, area of triangle ABC। बताइए, इस पूरे त्रिभुज का क्षेत्रफल है ये। अब इस पूरे त्रिभुज का क्षेत्रफल हम लोग इन छोटे छोटे त्रिभुज के क्षेत्रफलों को जोड़ के भी निकाल सकते हैं। तो ये छोटा वाला त्रिभुज, ये वाला, इस त्रिभुज को निकालते हैं सबसे पहले। इस त्रिभुज का क्षेत्रफल प्लस इस त्रिभुज का क्षेत्रफल प्लस इस त्रिभुज का क्षेत्रफल, ये तीनों क्षेत्रफल मिलके ये बड़ा वाला त्रिभुज के क्षेत्रफल के बराबर होने चाहिए। तो छोटा वाला त्रिभुज मान लीजिए सबसे पहले निकालते हैं त्रिभुज ABC का क्षेत्रफल, वो त्रिभुज AOB का क्षेत्रफल इस छोटे का, फिर एरिया ऑफ ट्रायंगल कौन सा होगा, BOC plus area of triangle COA, COA कर लो या AOC कर लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। देखिए ये जो त्रिभुज है इसका क्षेत्रफल कितना होगा, ये आधार है इसके लिए, ये इसकी ऊंचाई है, कितना होगा 1/2 बेस, बेस कितना है A और ऊंचाई कितनी है √3 प्लस 1/2 BOC के लिए बेस कितना है ये बेस और ऊंचाई कितनी है ये बेस के लिए A, क्योंकि भुजा की लंबाई A मानी है, ये √2 √3, 2 √3, ठीक है, प्लस अब ये वाला इसमें क्या है, आधार हमारा ये हो जाएगा, इस त्रिभुज की ऊंचाई ये हो जाएगी, कितनी हो जाएगी 1/2 A into 5 √3। देखिए हमने छोटे छोटे त्रिभुज का एरिया निकाला, उस त्रिभुज को जोड़ के इस पूरे बड़े वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाला, जिससे हम ये पूरा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये समझाने में इतना समय लग रहा है, करने में तो आप तुरंत कर लेंगे विद इन सेकेंड, क्योंकि हम चाहते हैं कि आप क्वेश्चन को अच्छे से समझें। ये SSC CGL में आया हुआ क्वेश्चन है, रिपीटेड 2-3 बार, प्री में भी आया है, मेंस में भी आया है। अब देखिए इस पूरे में से अगर हम 1/2 a √3 common ले लें, 1/2 1/2 सब में है, a भी सब में है और √3 भी सब में है, तो यहाँ कितना रह जाएगा 1 प्लस, यहाँ कितना होगा 2 प्लस, यहाँ कितना होगा 5। अब ये क्षेत्रफल हमारा किसके बराबर है, √3/4 a square की। अब हम लोग थोड़ा सा इसको सॉल्व कर लेते हैं, कैंसिल आउट। ये देखिए 2 से ये 2 कट गया, a से a ये स्क्वायर का कट गया, √3 से √3 कट गया, तो यहाँ जो ये a बराबर रह गया, a बराबर कितना रह जाएगा
4।
4
ये 5 और 2 7 और 1 8, 8 में ये 2 का मल्टीप्लाई करिए आप, तो 2 into 8 is equal to 16।
10
ये हमारा क्या आया? ये हमारा क्या आया?
परिमाण
त्रिभुज की एक भुजा, लेकिन ये समबाहु त्रिभुज है तो तीनों भुजाएं मिलाकर कितनी हो जाएंगी? 3a। और हमसे पूछा क्या है? परिमाप। परिमाप कितना होता है? परिमाप बराबर होता है 3a। Answer कितना हो जाएगा?
48।
3 into 16 equal to 48 centimetre. इस तरीके से हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं। ये बहुत आसान तरीके से मैंने आपको समझाया है। एसएससी सीजीएल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कई बार पूछा गया है। ठीक है, आप लोग नोट कर लीजिए इसको। अब हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर 12। एक त्रिभुज का आधार 30% कम कर दिया गया तो उसकी ऊंचाई कितने प्रतिशत बढ़ा दी जाए कि उसके क्षेत्रफल में कोई प्रभाव न पड़े या क्षेत्रफल न बदले। तो हम लोग कैसे करेंगे, देखिए मैं आपको जैसे मान लीजिए कोई एक त्रिभुज है, वो ये कह रहा है कि त्रिभुज का आधार 30% घटा दिया गया। पहले त्रिभुज का आधार मान लीजिए 100 है, ऊंचाई भी 100 मान लीजिए, इसकी ऊंचाई भी 100 मान लीजिए, तो ये इसका क्षेत्रफल कितना हो जाएगा? 1/2 बेस इंटू हाइट, ये हमारा क्षेत्रफल हो गया। अब वो ये कह रहा है यदि आधार 30% घटा दिया जाए तो 100 से 30% घटा दो, माइनस कर दो, तो ये कितना हो जाएगा? 70 हो जाएगा। तो वो ये कह रहा है कि ऊंचाई में कितने प्रतिशत की वृद्धि करनी पड़ेगी, तो 100 में मान लीजिए x प्रतिशत की वृद्धि करनी पड़ेगी, तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी? 100 प्लस x। बताइए। अब देखिए पहले क्षेत्रफल इतना है, अब इसमें जितना भी चेंज किया उसके अनुसार भी क्षेत्रफल उतना ही होना चाहिए। ये कितना हो जाएगा? 1/2 जो नया आधार है 70 गुणा ऊंचाई, नई ऊंचाई कितनी हो गई? x। इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं हम लोग। इससे ये वैल्यू बढ़ गई, ये वैल्यू, ये वैल्यू बढ़ गई, कितना हो गया ये तुम्हारा 1000 बराबर 700
1000 प्लस
या फिर 1000 बाई 7 कर लीजिए बराबर 100 प्लस x। X का मान आप कितना लाएंगे, x का मान आएगा तुम्हारा 1000 माइनस 700 बट्टे 7। इसको पक्षांतर कर लिया हमने, इंटरचेंज कर लिया, और ये तुम्हारा आ जाएगा 300 बट्टे 7। 300 बट्टे 7 को सॉल्व कर लीजिए, 7 चौक 28, 6%। इसका क्या मतलब है कि 42 सही 6/7% वैल्यू बढ़ गई। ये मैंने आपको बहुत आसान पेपर के लिए कंसेप्ट सुधारने के लिए तरीका बताया है। इसमें कभी भी आपका कैसा भी क्वेश्चन आ जाए गलत नहीं हो सकता। ये मैंने आपको बेसिक कंसेप्ट बताया है, ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं इसके साथ साथ आपको एक दूसरी तरकीब भी बताऊं। जैसे मान लीजिए पहले वो कह रहा है कि एरिया 100 है, इसमें से
30,
उसकी भुजा 30% घटा दी तो कितना हो जाएगा ये 70।
70,
इसको कितना प्रतिशत बढ़ा दें कि ये इतना हो जाए, तो आप कैसे करेंगे, यहां से ये कितनी वैल्यू बढ़ेगी 30, और ये कितने से बढ़ेगी 70 से गुणा 100। ये आप इस तरीके से आप विद इन सेकंड में क्वेश्चन कर सकते हैं, आपको पलक झपकते ही आंसर आएगा तुरंत। ये देखिए कितना हो गया, ये 42 सही 6/7%।
300
जो आंसर हमने
9 9 करके
कंसेप्ट के अनुसार किया था वो, और ये विद इन सेकंड में आपका आंसर आएगा। हमारा स्टूडेंट किस तरीके से करेगा, इस तरीके से पेपर में। आप लोग कैसे करेंगे, इस तरीके से। ठीक है, नोट कर लीजिए आप लोग। अब हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर 13। एक त्रिभुज की आधार भुजा 30% घटाई गई जबकि उसकी ऊंचाई में 25% के लिए
वृद्धि कर दी।
वृद्धि कर दी गई, तो उसके क्षेत्रफल में क्या प्रभाव पड़ेगा। इसके लिए बेसिक कंसेप्ट हम लोग करते हैं। कैसे करेंगे, एक आप लोगों को मैं बेसिक फॉर्मूला बता रहा हूं जो बहुत आसान है और पेपर में हम लोग उसी प्रकार से करेंगे तो ये क्वेश्चन विद इन सेकंड में आप कर लेंगे। X plus y plus x y by 100।
X plus y plus x y by 100। आधार भुजा 30% घटाई गई, तो प्रतिशत मान कितना है 30% घटाया गया तो माइनस कर दिया, जबकि ऊंचाई में 25% की वृद्धि की गई। वृद्धि का मतलब प्लस हो गया, इंक्रीज हुआ तो प्लस हो गया। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई -30 गुणा प्लस 25, तो ये कितना हो जाएगा माइनस में प्लस, ये प्लस माइनस का मल्टीप्लाई माइनस में आएगा 30 गुणा 25 बट्टे 100। इससे ये थोड़ा सॉल्व कर लीजिए, 4 4 से ये कितना हो जाएगा आपका 2 15। इसको थोड़ा सॉल्व कर लीजिए, माइनस का 5 माइनस 7.5, इन दोनों को सॉल्व कर लेंगे हम लोग 12.5 12.5। अब ये वैल्यू किसकी आई आपकी माइनस की, इसका मतलब है कि 12.5% की। इसको हम एक दूसरे तरीके से भी करते हैं जो पेपर में काफी इजी होता है। ये भी हमारा आसान है और एक दूसरा तरीका भी है। जैसे मान लीजिए त्रिभुज की भुजा 30% घटाई गई, 30% घटाई गई तो 30% की कमी हुई है। 30% की कमी का मतलब हो गया 30% का भिन्न का मान कितना होता है, 30% का भिन्न का मान कितना होता है 3/10, और 25% बढ़ाई गई, 25% बढ़ाई गई, 25% का भिन्न का मान कितना होता है 1/4। आपसे कह रहा है कि आधार भुजा की को जो 30% घटाया गया तो 10 का 30% कितना हुआ 3। तो ये पहले आपका 10 था, अब घटा के कितना कर दिया 7, 3 घटा दिया, 10 में से 30% घटाया, 3 घटाया 7 हो गया। यहां पर 4 का 25% कितना होता है 1, लेकिन 25% क्या है बढ़ाया गया है, बढ़ाया गया है। तो 4 से 25% बढ़ाया मतलब 4 से 5 कर दिया। अब देखिए ऐसे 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 जो भी कुछ आपका कैंसिल आउट हो जाए उसको कैंसिल आउट कर दीजिए, इनका आपस में मल्टीप्लाई कर लीजिए, यहाँ पे भी मल्टीप्लाई कर लीजिए, ये कितना हो गया 1, यहाँ पे 2, ये तुम्हारा हो जाएगा 8 और यहाँ कितना हो गया 7। अब वो ये कह रहा है कि पहले 8 था अब 7 हो गया, पहले 8 था अब 7 हो गया तो घट गया, घट गया तो कितने प्रतिशत घटा, कितने प्रतिशत घटा हमारा 7 से ये 8 से 7 हुआ तो एक एक मान घटा, और कितने पे घटा? 8 पर, तो 8। और प्रतिशत मान निकालने के लिए डिवाइड बाई 100, तो ये कितना आ जाएगा आपका
12।
12.5% की कमी, 12.5% की कमी। इस तरीके से आप लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं और इस मेथड से आप विद इन सेकेंड में अच्छे से अच्छे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं जो पेपर में आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल है। बस आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी है। अब हम लोग अगला क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 हमारा कहता है कि किसी समबाहु त्रिभुज का परिमाप, किसी समबाहु त्रिभुज का परिमाप। तो समबाहु त्रिभुज सबसे पहले हम लोग बनाते हैं। ये हमने समबाहु त्रिभुज बना लिया। इसकी साइड मान लीजिए ए है, इसकी भी ए है, इसकी भी ए है। क्यों? क्योंकि समबाहु है, तीनों भुजाएं आपस में बराबर है हमारी। फिर उसके क्षेत्रफल का अंडर रूट 3 गुना है। तो इसका जो परिमाप है, परिमाप कितना है, परिमाप हम लोग निकालेंगे, 3a हो जाएगा परिमाप। ये परिमाप हमारा कितना है, इसका क्षेत्रफल, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है हमारा √3/4 a square. अब इस क्षेत्रफल का अंडर रूट 3 गुना है, √3 गुना है, ठीक है। इसको हम लोग आपस में थोड़ा सॉल्व कर लेंगे। ये हमारा हो जाएगा 3a equal to 3a square by 4। इससे ये वैल्यू कैंसिल आउट हो जाएगी, a से a cut गया, तो यहाँ पे इसको सॉल्व करने के बाद आ गया हमारा a equal to 4, a equal to 4। देखिए कितना आसान क्वेश्चन है, हम इसको तुरंत सॉल्व कर सकते हैं विद इन सेकेंड। त्रिभुज की प्रत्येक भुजा ज्ञात कीजिए। हमने ए का मान निकाल लिया, त्रिभुज की प्रत्येक भुजा। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 15 करेंगे। 32 सेंटीमीटर परिमाप वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। एक त्रिभुज है, हमें नहीं पता कौन सा त्रिभुज है, तो कोई भी हो सकता है त्रिभुज। मान लीजिए ये आपका एक त्रिभुज है, कोई भी हो सकता है, समबाहु, समद्विबाहु, विषमबाहु, कैसा भी हो सकता है, हमें कुछ नहीं पता। तो इसमें इसकी परिमाप कितनी है, परिमाप के लिए ये साइड मान लीजिए ए, ये बी, ये सी, ए बी सी साइड मान ली हमने। तो परिमाप कितना होता है, A plus B plus C बराबर, ये हमारा क्या है परिमाप, परिमाप बराबर A plus B plus C। ये वैल्यू कितनी है 32 सेंटीमीटर।
32 सेंटीमीटर है। अब आगे कहता है कि जिसकी एक भुजा 11 सेंटीमीटर है तथा शेष बची हुई भुजाओं का अंतर, तो इसमें कोई एक भुजा मान लीजिए आप, कौन सी मानेंगे, जो चाहे सो, क्योंकि हमको नहीं पता। तो ए मान लीजिए 11 सेंटीमीटर है, तो बी प्लस सी बराबर कितना होगा, इस इक्वेशन में वैल्यू पुट करेंगे तो 11 प्लस बी प्लस सी बराबर 32, बी प्लस सी बराबर कितना हो गया 21। एक समीकरण हमारा ये आ गया, एक समीकरण हमारा ये आ गया। अब आपसे कह रहा है तथा शेष बची हुई भुजाओं का मतलब जो भुजा मानी है उसके अलावा दूसरी भुजाओं का अंतर कितना है, b minus c, b minus c बराबर कितना है 5। इन दोनों इक्वेशन को, इक्वेशन फर्स्ट इक्वेशन सेकंड को आपस में सॉल्व करने के बाद, ए इन इक्वेशन को आपस में सॉल्व करने के बाद b और c का मान निकाल सकते हैं। कैसे सॉल्व करेंगे, b बराबर हो जाएगा, इन दोनों को एक बार जोड़ के आधा कर दो, इन दोनों को जोड़ के आधा कर दो तो 21 प्लस 5 कितना हो गया ये 13, और ये c बराबर कितना हो जाएगा, इन दोनों का अंतर, अंतर कितना है 21 माइनस 5/2 बराबर कितना हो जाएगा ये आपका 16, 16 का आधा 8, 8 हो गया।
एक बार घटा 8 हो गया, 8 8 8
यहां से देखो एक भुजा ये 11 आई, दूसरी भुजा 13, तीसरी भुजा 8। तो हम लोग हीरोज फॉर्मूला का यूज करके इसका क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। हीरोज फॉर्मूला क्या कहता है हमारा, एस वो हीरोज फॉर्मूला कहता है हमारा del is equal to under root में S, S minus A, S minus B, S minus C. ये वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, कितना हो गया एस, एस का मान एस कितना है तुम्हारा अर्ध परिमाप,
11 10
11
25 16 25।
ए
एस का मान
16 16 हो जाएगा
16
यहां से हम एस बराबर निकाल सकते हैं 32/2, इसका आधा कर देंगे तो ये अर्ध परिमाप निकल के आएगी। अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप मतलब, अर्ध परिमाप मतलब सेमी पेरीमीटर। तो ये हो गया तुम्हारा 16, 16, ठीक है। तो 16, तो ये तुम्हारा 16 हो गया, और 16 में से 16 में से 11 घटाओ, 16 में से 13 घटाओ और 16 में से 8 घटाओ, वैल्यू कितनी आ गई तुम्हारी? ठीक है, इसका वर्गमूल ले लेंगे तो आंसर आएगा हमारा 8√30 centimetre square. Del is equal to 8 under root 30 centimetre square. Note कर लो। इस वीडियो में हमारे 15 क्वेश्चन हैं, आप 1 से लेके 15 क्वेश्चन तक देख सकते हैं। इसके बाद अगली वीडियो हमारी और भी आएगी जिसमें एसएससी सीजीएल के लिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे।